मेरा नाम दीतक है और मैं सती ट्रेवल सेनल में आपका फिर से स्वागत करता हूँ दोस्तो आज मैं आपको लेकर आचुका हूँ फिर से एक नई रोचक जानकारी लेकर तो दोस्तो चलते हैं आज की वो रोचक जानकारी सुनने के लिए उसका नाम है फ्रॉक पॉइंट दोस्तो भवाली अल्मोडा राश्टी राजमार्ग नैस्नल हाइवे पर कैची धाम के बाद गरम पानी एक ऐसी जगह है जहां पर उसको फ्रॉक पॉइंट के नाम से जाना जाता है दोस्तो फ्रॉक पॉइंट यानी एक मैढ़क के आकार में बना हुआ पत्थर जिसको देखने के लिए देश बिदेश से लोग यहां पर घूमने के लिए आते हैं और काफी इंज्वाई करते हैं दोस्तो नैनी ताल में फ्रॉक पॉइंट जो जगह है उसको सबसे बड़िया पहचान दिलाने का कारिय नैनी ताल निवासी रोहित्सा ने किया दोस्तो आपको जानकर हैरानी हो रही होगी कि वास्तों में इस जगह को इतना फिमस क्यों बताया जा रहा है क्योंकि जब भी कभी आप इस जगह पे आएंगे तो आप यहां पे केंपिंग कर सकते हैं यहाँ पर bonfire होता है और यहाँ पर सारी वो activities जो आप चाहते हैं अपनी family के साथ बिल्कुल safely वो सारी चीज़े आपको यहाँ पर मिल जाती है दोस्तो वगाइदा आप पानी में बिल्कुल जो उत्तर भाहनी शिप्रा नदी है जो कि हमारे गरम पानी में जाकर के मिलती है इस शिप्रा नदी में आप नहाने का कारी भी कर सकते हैं और दिन न अपनी family के साथ enjoy कर सकते हैं तो दोस्तो कभी आप अपनी family को लेकर के अगर नैनी ताल विजिट करने का plan बना रहे हैं और आप चाहते हैं कि आपको camping करने हैं आप चाहते हैं कि आपको city की life से थोड़ा दूर हटके enjoy करना है तो आईए नैनी ताल के frog point में जो कि नैनी ताल से महज 20 km दूर कैंची धाम से आगे गरम पानी एक जगर पर इस्तित है आप वहाँ पर आएंगे तो आपको सारी जानकारी मिल जाएगे दोस्तों जानकारी कैसी लगी आप मुझे comment करके जरूर बताएं अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों तक इस जानकारी को जरूर शेयर करें तो दोस्तों मिलते हैं फिर एक नई जानकारी लेकर तब तक अपना ध्यान रखें, स्वस्त रहें, मस्त रहें, देख्टे रहें सती ट्रेवल्स, बबाई